नमस्कार पेट और कबर की चद्वी को कम करने के लिए करेंगे कुछ आसन ये आसन हमारी जंगाओं के जोड को भी लचीला बनाएंगे फ्लेक्सिबिल्टी बढाएंगे तो पीठ के बला जाएं करेंगे मकरासन एडिया पंडे गुपने मिलाएं दोनों बुझाएं कंदे के बराबर की दूरी पे फिला दे हतेलियों का रूपर की ओर श्वात भटते हुए दाया पाऊं उपर उखाएं श्वात छोड़ते हुए बाय हाथ के पास आसन पर लगाने का प्रयास करें प्रभाव को महसूस करें आपकी जांगों के जोड़ पर सुंदर प्रभाव आरहा है। कड़ी से कड़ी कपजी परभावित होती है वापीस आ जाएं यही किरें हम दोनों टांगों से करेंगे दोनों टांगे उठाएं श्वाट छोड़ते हुए दोनों टांगे बाएं हाथ के पास आसन पर लगाने का प्रयास करें करें दोनों टांगे दाएं हाथ के पास आसन पर लगाने का प्रयास वापीस आए पाउ नीचे फिर से दोनों पाउ ठाएं क्लोक वाईस बड़े से बड़ा सरकल बनाएंगे तीन बार दोनों पाउ को गोलाकार गुमाएं दीरे दीरे दाई तरफ से होते हुए आसन को छूटे हुए बाई तरफ से गोलाकार गुमाते हुए अपनी तरफ लाएं इस तरह से तीन बार बड़े से बड़ा सरकल बनाएं पूरे जांगों के जोड़ों पर आप परभाब मैसूस कर परभाब में इर्या को धीरे धीरे करें एंटी क्लोगवाइस बाएं से नीचे होते हुए दाएं दाएं से अपनी और पूरी टांगों को सीधा रखेंगे बापीस आजाएं दोनों टांगे सीधी कर लें दोनों हाथ नीचे लियाएं दोनों टांगे उपर करें पूरी सीधी खोल दें दोनों हाथों से दोनों पैरों के मुठों को पकड़ लें दोनों टांगों को खोल दें यह था शक्ती खोलें बन करें खोलें बन करें खोलें बन करें होलें बन करें एक बार फिर उपर कोलें बन करें पकड़नों कर दोनों हाथ नीचे दोनों पैर भी निचे दोनों कि दें समाने कर लें आजाए श्व आसन में दोनों पाउं सुद्धा जेनक दाएंबाएं खुले हुए दोनों हाँ शरीर के पास अथ खुली हतेलियां काश की तरफ आखे को मलता से बंद, मंद शान, शरीर धीला डाला बंद आखों से पूरे शरीर का मान सिकव लोकन करे दाएं पैर के तलवे से एक एक कंग को डीला करते हुए कपाल तक कपाल से एक कंग को डीला करते हुए बाएं पैर के तलवे तक शरीर बिलकुल डीला डाला मन शान्त वजन धर्ती मा को समर्पी शवासन बहुत महपूर आसन है, जब आप कोई भी आसन करके हटते हैं, तो शवासन से पूरे शरीर में तापमान का संतुलन एक समान नहता है, पूरे शरीर में रग्त का परवा एक समान, बहुत ही परभाकारी आसन रापीस आ जाए, दाहिनी कोईनी का सारा लेकर उठकर बैड़ जाए, नमस्कार